ॐ अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः।
हरे कृष्ण, आप सभी का स्वागत है। हम पढ़ रहे हैं
अध्याय दो, गीता का सार।
श्लोक संख्या दूसरा। Sri Bhagawan उवाच कुतस्त्वाकश्मलमिदं विषमे समुपस्थितम् अनार्यजुष्टमस्वर्गमकीर्ति करमर्जुन। Sri Bhagawan ने कहा, हे अर्जुन, तुम्हारे मन में यह कलमश आया कैसे? यह उस मनुष्य के लिए तनिक भी अनुकूल नहीं है जो जीवन के मूल्य को जानता हो। इससे उच्च लोक की नहीं अपितु अपयश की प्राप्ति होती है। अभी तक हमने सुना अर्जुन के कुछ तर्क वितर्क, और दूसरे अध्याय में भगवान जो है अर्जुन को कुछ बोलना प्रारंभ करते हैं। हम्म, लेकिन अभी भी वो स्थिति नहीं आई है कि अर्जुन ने शरणागति कर दी हो। हम्म, तो उसके पहले भी भगवान उसकी स्थिति को देखते हुए उससे कुछ बात करते हैं। तो इस श्लोक में कई महत्वपूर्ण बातें हैं, एक एक करके हम अगर चर्चा करें तो पहला जो इस श्लोक का स्टार्ट होता है Sri Bhagawan उवाच। तो सबसे पहले तो व्यास देव जो इन सारे ग्रंथों के रचयिता हैं, वो प्रारंभ में ही लिख दिए लिख दिए हैं कि Sri Bhagawan उवाच, यानी कि भगवान ने कहा। यानी कि ये श्लोक किसी और ने नहीं कहा, भगवान ने कहा। श्लोक आप जानते हैं किसने कहा? ये श्लोक यशोदा नंदन मुरारी कृष्ण ने, श्याम सुंदर ने, जो कि अर्जुन के सामने खड़े हैं, उनके लिए संबोधित हुआ कि Sri Bhagawan उवाच। ठीक है, नहीं तो बोल सकते थे कि देवकी सुता उवाचा, यशोदा नंदन उवाचा, नंद नंदन उवाचा, ये बोला गया Sri Bhagawan उवाचा। तो इट इज़ वेरी क्लियर कि भगवान कौन है। भगवान शब्द का जो अर्थ है वो पराशर मुनि जो कि व्यास देव के पिता हैं वो बताते हैं कि भगवान शब्द का अर्थ है जो व्यक्ति छह ऐश्वर्यों को धारण करता हो। ये छह ऐश्वर्य हम अक्सर डिस्कस करते रहते हैं। ये छह ऐश्वर्य जीवों के अंदर भी पाए जाते हैं, लेकिन बहुत ही लिमिटेड मात्रा में, और किसी किसी के अंदर कोई कोई ऐश्वर्य थोड़ी मात्रा में पाया जाता है। जैसे कि कोई व्यक्ति सुंदर है तो थोड़ा अधिक सुंदर कई व्यक्ति मिलते हैं जो संसार में बड़े अट्रैक्टिव हो जाते हैं। अगर कोई व्यक्ति जरा सा भी सुंदर हो जाता है तो बड़ा फेमस हो जाता है। कोई व्यक्ति जरा सा भी पावरफुल हो जाता है बल के कारण तो बड़ा फेमस हो जाता है। इस प्रकार से पावरफुल होना, रूपवान होना, बुद्धिवान होना, यशस्वी होना, धनवान होना, वैरागी होना, कोई भी व्यक्ति अगर वैरागी होता है तो संसार में कितना फेमस हो जाता है। तो ये संसार में जीवों के अंदर भी ये गुण पाए जाते हैं, लेकिन अल्प मात्रा में, और वो भी उनको बहुत बड़ा बना देते हैं। लेकिन कोई भी व्यक्ति ऐसा नहीं है संसार में जो ये कह दे कि मेरे पास सारा धन है, all wealth, I am the possessor of all the wealth.
मैं सारा सब रूपवान हूँ, सबसे सारे संसार का रूप मेरे पास ही है, कोई ये नहीं कह सकता। हुँ? सारे संसार का बल मेरे पास ही है, कोई नहीं कह सकता। लेकिन जो भगवान है, हाँ, वो सब सारे संसार का रूप, सारे संसार का बल, सारा ज्ञान, सारा ऐश्वर्य, सारा वैराग्य, ये जो है भगवान के अंदर पाया जाता है, इसलिए उनको भगवान कहते हैं, जो इन छह ऐश्वर्यों को धारण करता है। तो यहाँ पर उन्हें संबोधित किया गया कृष्ण को भगवान के नाम पर। हुँ? तो Sri Bhagawan वाचा। अब देखिए जो पहला सेंटेंस है इस श्लोक का, वो प्रारंभ होता है किससे? हे अर्जुन, तुम्हारे मन में ये कलमश कैसे आया? हाँ, ये तुम्हारे जैसे व्यक्ति के लिए ठीक नहीं है। हुँ? ये तो मतलब तुम क्या, यहाँ पे जो वर्ड यूज किया अनार्य हो, अनार्य यानी जो आर्य नहीं हो। हुँ? तुम तो आर्य हो। आर्य मतलब जो जीवन के मूल्य को जानता हो, अभी चर्चा करेंगे। लेकिन तुम्हारे को तो बिल्कुल ये सूट नहीं करता। और अगले कुछ श्लोकों में आप देखेंगे भगवान की जो टोन है वो बड़ी डिफरेंट है। जनरली ऐसा हो सकता है कि कोई व्यक्ति आपके सामने इतनी उदारता दिखाए, इतना दया दिखाए कि मैं तो बिल्कुल साधु संत हूँ, मैं तो नहीं लड़ूंगा, मेरे को नहीं चाहिए, तो आपके हृदय में उसके लिए कुछ सॉफ्ट कॉर्नर हो सकता है। लेकिन guru जो है, guru कभी ऐसा नहीं होता है। एक बच्चा जब आपके सामने तुतलाता हुआ बोलता है तो आपका दिल पसीज सकता है, लेकिन माँ जानती है ये कुछ कारण से तुतला रहा है, और माँ एकदम डांट के भगा देती है। लेकिन अंकल जी आएंगे, अंकल जी, अंकल जी के सामने कोई तोतला तुतलाएगा, अंकल जी जेब से एक चॉकलेट निकालेंगे, पकड़ा देंगे। तो जो वाकई में शुभचिंतक होता है वो ज़रूरी नहीं है कि आपके इशारों से, आपके वाक्यों से अट्रैक्ट हो जाए, उसको आपका भला चाहिए। और भला करने के लिए कई बार वो आपको बुरा भी बन सकता है, आपका, आपको डांट भी सकता है। इसलिए guru शब्द का जो वाकई जो अर्थ है वो है हैवी। guru का अर्थ होता है हैवी, भारी। guru भारी पड़ता है, कई बार बहुत भारी पड़ता है। हाँ, कभी ना कभी पढ़ेंगे आपके जीवन में भी, हाँ, guru भारी जब पता चलेगा। तो guru एक्चुअली मैं कभी guru और ऐसा बोलते हैं पेरेंट्स का काम ही यही है, हम्म, एकदम टाइट करके रखना अपने डिसाइपल को, अपने शिष्य को, अपने बच्चे को। हम्म, एक वो फ्लावरी लैंग्वेज नहीं बोल सकते, हाँ, वो लच्छेदार लैंग्वेज नहीं बोलते हैं, हम्म, क्योंकि उनको उनका जीवन को डायरेक्ट करना होता है, डिसिप्लिन करना होता है। हाँ, कई बार वो चीज़ों को पैलेटेबल वे में बोल सकते हैं ताकि काम हो जाए। ऐसा भी पर्पज़ नहीं है कि डंडा मार के ही काम कराना है, नहीं तो काम ही नहीं होगा। हम्म, डंडा मारा जाए, कभी प्यार से बोला जाए, बट वो आपका हित ही चाहेंगे, वो आपकी बातों में बात नहीं मिलाएंगे। ये guru का कार्य है। तो यहाँ पर देखते हैं कृष्ण एकदम डायरेक्ट बोलते हैं, तुम्हारे लिए बिल्कुल अनुचित है, क्या बोल रहे हो तुम, what you are talking about. एक बार श्रील प्रभुपाद से उनके एक शिष्य ने बोला कि प्रभुपाद, मैं हरिदास ठाकुर की तरह एक सौ बानवे माला रोज करना चाहता हूँ, लेकिन उसके लिए मुझे मंदिर छोड़ना पड़ेगा, मंदिर इज न्यूसेंस, यहाँ पे डिवोटी मुझे तंग करते रहते हैं, कुछ कुछ चर्चाएं चलती रहती है, मुझे मंदिर छोड़ के कहीं बाहर एकांत में एक सौ बानवे माला करनी है, कृपया मुझे आज्ञा दीजिए।
अब कोई आदमी सोचेगा क्या आदमी आया, वाह एक सौ बानवे माला करना चाहता है। हम्म? जैसे मैंने बोला, जैसे कि अर्जुन बोल रहा है मुझे राज्य नहीं चाहिए, मुझे काज नहीं, कुछ नहीं चाहिए, वैसे एक सौ बानवे माला करूंगा। प्रभुपाद ने बोला why you want to do sense gratification, तुम इंद्रिय तृप्ति क्यों करना चाहते हो? अब वो शक्ल देखे प्रभुपाद की, इंद्रिय तृप्ति, एक सौ बानवे माला, इंद्रिय तृप्ति। हम्म? प्रभुपाद ने कहा yes it is sense gratification. जो भी कार्य guru की इच्छा से ना किया जाए वो इंद्रिय तृप्ति है, चाहे वो एक सौ बानवे माला क्यों ना हो। लेकिन वो व्यक्ति नहीं माना, क्योंकि जैसे ही हमें थोड़ा सा ज्ञान हो जाता है तो हम guru के भी सर पे चढ़ने लगते हैं। तो वो व्यक्ति छोड़ के चला गया मंदिर, और बाहर ही थोड़ी दूर पर कहते हैं कि उसने जप करना शुरू किया, और कुछ समय तक भक्तों ने उसको देखा, उसके बाद वो कभी नहीं दिखा। बहुत सालों बाद कहीं वो दिखा, उसके साथ में वो एक ब्रह्मचारी था। जब बहुत सालों बाद दिखा तो उसके साथ में उसकी पत्नी थी, बच्चे थे जो उसके कंधे में चढ़ रहे थे और उसको नोच रहे थे। तो इस प्रकार से guru की आज्ञा का पालन ना करना इंद्रिय तृप्ति हो सकती है। जो सो कॉल्ड संसार में बहुत ही सज्जन पुरुष लगे, लेकिन हो सकता है वो इंद्रिय तृप्ति करने वाला एक व्यक्ति हो जो अनार्य है, जो आर्य नहीं है, जो जीवन के वैल्यू को नहीं जानता। इसलिए भगवान इस गीता का जो ये चैप्टर शुरू करते हैं, प्रारंभ ही डांट से करते हैं, सीधा सीधा रिब्यूक। आदमी इतना डांट अपने किसी प्यारे व्यक्ति को ही कर सकता है, इतना प्यारे व्यक्ति को ही डांटता है, है ना। इसलिए एकदम से बिना किसी सोचे भगवान सीधा अर्जुन को बोलते हैं कि ये मन में कलमश कैसा है, यानी कि जो भी अर्जुन ने पिछले अध्याय में बोला, जो हम कह रहे थे वाह वाह अर्जुन वाह वाह, भगवान कह रहे हैं ये तो कलमश है। हम्म, एक गंदे विचार हैं, गलत विचार हैं आपके, आए कहाँ से, कहाँ से लेके आए? देखिए कितना डिफरेंट होता है सोचने का तरीका, हमारा सोचने का तरीका और guru और भगवान का सोचने का तरीका कितना डिफरेंट हो सकता है। जो बात हमें बिल्कुल सही लग रही थी वो guru को बिल्कुल गलत लग रही है। हम्म, कह तुम्हारे दिमाग में, हाँ अभी तक हमने पहले अध्याय में ये इमेज बनाई थी कि Arjun is saying wonderful words. वाकई में अर्जुन का जो वर्ड्स हैं उनके उससे आचरण से ये पता लगता है कि उनके अंदर बेसिक क्वालिफिकेशन है भक्त बनने की, हुँ? लेकिन अभी उनको डायरेक्शन की आवश्यकता है। उनका जो करुणा है, उनका जो प्रेम है वो मिसडायरेक्टेड है। हुँ? इसलिए भगवान कहते हैं ये कलमश तुम्हारे हृदय में कहाँ से आए? यह उस मनुष्य के लिए अनुकूल नहीं है जो जीवन के मूल्य को जानता हो। जो जीवन के मूल्य को जानता हो उसको हम कहते हैं आर्य, और जो ना जानता हो उसको कहते हैं अनार्य। हुँ? तो यहाँ पे अनार्य बोला गया। कौन है जो आर्य नहीं है? देखिए सुनिए, आर्य वो नहीं है जो ये नहीं जानते कि aim of life is Vishnu, Krishna, कि जीवन का उद्देश्य कृष्ण की प्राप्ति है। जो इसको नहीं जानता वो आर्य नहीं है। हुँ? जो ये नहीं जानता कि उसके जीवन में उसे इस माया से, माया के बंधन से छूट कर कृष्ण की सेवा में लगना है, जो ये नहीं जानता वो अनार्य है। जो अपनी लाइफ को मटेरियल भौतिक विचारों के अनुसार जीता है वो अनार्य है। हुँ? जो संसार के इस चमक धमक से आकर्षित हो जाता है वो अनार्य है। जैसे कि अर्जुन यहाँ पर हाँ, अनार्य होने का एग्जाम्पल शो कर रहा है। हुँ? जैसे भगवान ने बोला कि तुम तो अनार्यों की तरह बिहेव कर रहे हो अर्जुन, क्योंकि तुम एक क्षत्रिय हो। हाँ, तो you are deviating from the duty just because तुम्हारे सामने तुम्हारे रिलेटिव्स खड़े हैं, इसलिए तुम अपनी ड्यूटी को छोड़ के भाग रहे हो। इसका मतलब तुम लाइफ के मूल्यों को नहीं जानते हो, ये नहीं जानते हो कि लाइफ का पर्पस भगवान की प्राप्ति है। हुँ? तुम मटेरियल कॉन्सेप्ट से लाइफ जी रहे हो, मैं और मेरा के कॉन्सेप्ट से लाइफ जी रहे हो, और इसलिए इस युद्ध से भाग रहे हो, कर्तव्य से भाग रहे हो, क्योंकि तुम्हारा सो कॉल्ड compassion तुम्हें, वो compassion भी रियल compassion नहीं है, क्योंकि वो इस चमड़ी से रिलेटेड है, मैं और मेरा से रिलेटेड है। हुँ? वो जन सामान्य के लिए नहीं है, वो जीवेर दया नहीं है, वो रिलेटिव रिलेटिव दया है, रिलेटिव्स के लिए दया है, संबंधी दया है, उनके लिए दया तुम्हारे हृदय में आ रही है। तो इस प्रकार से बहुत बड़ी फटकार पड़ी, भगवान ने उनको अनार्य बोला, अनार्य बोला। हुँ? तो एक तरह से ये श्लोक ये समझाता है हमें कि जो सेंटिमेंट्स हैं, फाइनल सेंटिमेंट जैसे compassion है, हुँ? जो कि अच्छे हैं, सतोगुणी हैं, लेकिन फिर भी वर्थलेस हैं अगर गलत तरीके से लगा दिया जाए तो। हुँ? समाज में तो रियल compassion क्या है? रियल compassion है, फॉर एग्जाम्पल हमारे लिए संसार में हम रियल compassion कैसे दिखाएं? संसार में हम सभी दुखी हैं, आज की डेट में खास तौर पे दुखी हैं, क्योंकि हम अपने पिता से झूठे बिछड़े हुए हैं। आप जानते हैं, हाँ, वो गाना गाते थे ना एक, आ चल के तुझे मैं दिखला दूं, एक ऐसे क्या समथिंग समथिंग, जहाँ दुख भी ना हो, आंसू भी ना हो, हुँ? बस प्यार ही प्यार पले। तो ऐसा जो गगन है वो वास्तव में है, हाँ, जहाँ दुख नहीं है, जहाँ मृत्यु नहीं है। लेकिन हम फिर भी क्यों दुखी हैं? हम इसलिए दुखी हैं क्योंकि हमने बगावत करी, हम अपने पिता को छोड़ के आ गए और ऐसे गगन के तले आ गए जहाँ दुख है, मृत्यु है, जन्म है, व्याधि है। तो ये सारी समस्याएं हैं। तो सबसे बड़ा compassion क्या होगा? सबसे बड़ा compassion होगा यदि हम जीवों को उनके उस पिता से दोबारा से कनेक्ट करा दें। हुँ? बहुत बड़ी, कई बार इसमें अक्सर डिबेट होती रहती है, किसी को खाना खिला दो। अगर आपने किसी को खाना खिलाया लेकिन उसको ये नहीं बताया कि ये खाना देने वाला कौन है, अगर उसके हृदय में आपने भगवान के प्रति compassion, अफेक्शन, अटैचमेंट, कुछ कनेक्शन पैदा नहीं किया, तो वो खाना देना वेस्ट हो गया। क्योंकि जब तक वो शरीर को लेके है, हर शरीर में उसको भूख लगेगी, हर शरीर में बूढ़ा होगा, दुखी रहेगा। आप उसके दुख को ख़त्म नहीं कर रहे हो, टेम्परेरी उसको एक पेन किलर दे रहे हो बस।
उसका परमानेंट इलाज भी ज़रूरत है। पेन किलर के साथ साथ में या अगर उसका अगर उसका इलाज ना करा जाए तो कब तक पेन किलर खाएंगे, वो आपके शरीर को खा जाएगी। हम्म? बड़ा ज़रूरी है कि टेम्परेरीली पेन किलर दी जा सकती है। इसलिए रियल compassion ये है कि हम लोगों को भगवान से कनेक्ट करें, जोड़ें, हाँ, तभी वो सुखी हो पाएंगे, अदरवाइज वो हमेशा दुखी रहेंगे। तो यही बात भगवान यहाँ बताना चाह रहे हैं कि तुम्हारे हृदय में जो compassion आ रहा है ये सही compassion नहीं है अर्जुन, हम्म, ये भौतिक compassion है, इसके ऊपर उठो। अब थोड़ी डांट पड़ेगी अर्जुन को, हम सुनेंगे, लेकिन वो एक बहुत ही अच्छे शिष्य के रूप में आएंगे। डांट पड़ने के बाद भी भगवान के चरणों में लेटे रहेंगे। हम्म, इसको आगे सुनेंगे। श्रीमद् Bhagavad Gita की जय, श्रील प्रभुपाद की जय।